Hello, I welcome to my YouTube channel study with BHASKAR. तो मैं आज आपके साथ देखिए इंडियन रैंकिंग फ्रेमवर्क जो कि जारी किया गया है, जो कि रमेश पोखरियाल निशंक द्वारा। तो देखिए उसके बारे में डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के रैंकिंग के बारे में आपके साथ डिस्कस करूंगा अबाउट NIRF ranking जो कि हर साल जारी किया जाता है। ओके, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। थोड़ा थोड़ा बैकग्राउंड आप देखिए, the national institution ranking framework जो कि आपका NIRF है। Okay, NIRF is a is a methodology adopted by the Ministry of Human Resource Development, Government of India to rank institution for higher education. देखिए जो कि आपका NIRF ranking है, जो कि नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क है, वो आपको जो कि रैंक करता है जितने भी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, जैसे हमारे इंजीनियरिंग कॉलेज हो, जो कि यूनिवर्सिटीज हो, ये सबको रैंकिंग करता है। ओके, और the framework was approved by MHRD and launched by Minister of Human Resource Development 29 September 2015। देखिए 29 सितंबर 2015 से ये स्टार्ट किया गया था, ये रैंकिंग का जो कि ताना बाना शुरू किया गया था, याद रखिएगा, जो कि हमारा MHRD ministry देखता है। अभी हमारे भारत के जो कि MHRD minister कौन है, रमेश पोखरियाल निशंक, याद रखिएगा, वेरी मच इंपॉर्टेंट। उसके बाद देखिए there are separate rankings for different types of institutions depending on their, um, on their areas of operation like universities and colleges, engineering institutions, management institutions, pharmacy institution. यहाँ पे देखिए जो कि डिफरेंट टाइप के इंस्टीट्यूशन जैसे मेडिकल इंस्टीट्यूशन हो गए, इंजीनियरिंग कॉलेज हो गए, उसके बाद देखिए आपकी यूनिवर्सिटीज हो गई, इन सब का अलग अलग रैंकिंग किया जाता है। The framework uses several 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 parameters for the ranking purpose like resources, research and जैसे यहाँ पे देखिए डिफरेंट पैरामीटर्स देखा जाता है, जैसे रिसोर्सेस, वहाँ के रिसोर्सेस कैसे, वहाँ के जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, वहाँ का जो कि कितने इक्विपमेंट मौजूद है, कितने मशीन्स मौजूद है, और देखिए रिसर्च, कितना रिसर्च पब्लिश किया जाता है यूनिवर्सिटी द्वारा या एक कॉलेज द्वारा, इन सब के बारे में देखा जाता है। ओके, ये सब फ्रेमवर्क देखा जाता है। और ये फर्स्ट रिलीज कब किया गया था, 2016 में फर्स्ट रिपोर्ट रिलीज किया गया था। ओके, तो 2016 से ये रिपोर्ट स्टार्ट हुआ था। एस्टेब्लिशमेंट स्कीम का एस्टेब्लिशमेंट कब किया था, 2015। ओके, और फर्स्ट रिपोर्ट 2016 में जारी किया गया। तो देखिए रैंकिंग देखिए 2020 में जो कि NIRF ranking है, यूनिवर्सिटी रैंकिंग देखिए इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जो कि कर्नाटक का है, जिसने टॉप किया है, याद रखिएगा यूनिवर्सिटीज रैंकिंग में। उसके बाद देखिए जवाहरलाल जो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी दिल्ली जिसने सेकंड रैंक किया है। उसके बाद देखिए बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जिसमें यूपी में है, उसने कौन सा रैंक किया है, थर्ड रैंक किया है। ओके, शॉर्ट में इसको बोला जाता है BHU। उसके बाद TEZPUR UNIVERSITY जो कि हमारा आसाम का है, जिसने कितना 39 रैंक किया है, याद रखिए 39। उसके बाद देखिए डिब्रूगढ़ यूनिवर्सिटी जो कि हमारा आसाम का ही है, इसने कितना रैंक किया है, 84, याद रखिएगा 84। और जो कि गुवाहाटी यूनिवर्सिटी जिसने किया है 47 रैंक, याद रखिएगा, वेरी मच इंपॉर्टेंट। उसके बाद देखिए डिफरेंट रैंकिंग और भी है, ओवरऑल रैंकिंग देखिए यहाँ पे, जिसमें टॉप किया है आपका आईआईटी मद्रास ने, याद रखिए आईआईटी मद्रास ने टॉप किया है। उसके बाद इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जिसने सेकंड रैंक किया है। उसके बाद देखिए Indian Institute of Technology Delhi जिसने थर्ड रैंक किया है, याद रखिएगा वेरी मच इंपॉर्टेंट। उसके बाद देखिए TEZPUR UNIVERSITY जो कि ओवरऑल रैंकिंग में 65 रैंक किया है, याद रखिए 65। और गुवाहाटी यूनिवर्सिटी जिसने 72 रैंक किया है, ओके, जो कि ओवरऑल रैंकिंग में। और देखिए हमारा आईआईटी गुवाहाटी जिसने ओवरऑल रैंकिंग में कितना किया है, सेवन रैंक किया है, याद रखिए सेवन रैंकिंग। तो आप इन सब पॉइंट को याद रखिएगा, ये सब वेरी मच इंपॉर्टेंट। उसके बाद देखिए college ranking, different college ranking यहाँ पे मिरिंडा हाउस जिसने टॉप किया है, जो कि कहाँ पे है, दिल्ली में, याद रखिए दिल्ली में है। मिरिंडा हाउस कहाँ पे है, दिल्ली में। उसके बाद Lady Shri Ram college for women जो वो ये भी दिल्ली में है, जिसने सेकंड रैंक किया है, सेकंड रैंक किया है। उसके बाद देखिए हिंदू कॉलेज जो कि जो भी दिल्ली में है, जिसने सेकंड रैंक किया है, याद रखिएगा वेरी मच इंपॉर्टेंट। उसके बाद देखिए नेक्स्ट देखिए मेडिकल कॉलेज के रैंकिंग है यहाँ पे। मेडिकल कॉलेज में देखिए ऑल इंडिया मेडिकल साइंस जिसने टॉप, एम्स जो कि एम्स बोला जाता है, ये कहाँ पे आपका दिल्ली में है, याद रखिए दिल्ली में है, जिसने टॉप किया है। उसके बाद देखिए सेकंड रैंक क्या है, post graduate institution of medical education and research Chandigarh, इसने सेकंड रैंक किया है। उसके बाद देखिए क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज वेल्लोर जो कि तमिलनाडु में, इसने किया है आपका थर्ड रैंक, याद रखिएगा वेरी मच इंपॉर्टेंट मेडिकल में। उसके बाद देखिए इंजीनियरिंग कॉलेज के रैंकिंग है, Indian Institute of Technology Madras जिसने फर्स्ट रैंक किया है, याद रखिए first rank, okay, Indian Institute of Madras. उसके बाद देखिए Indian Institute of Technology Delhi, IIT Delhi ने सेकंड रैंक किया है, याद रखिए सेकंड रैंकिंग। उसके बाद देखिए Indian Institute of Technology Bombay जिसने कितना रैंक किया है, थर्ड रैंक, याद रखिएगा थर्ड रैंकिंग। और एक बात रखिएगा या और एक बात याद रखिए हमारे जो भारत के जो कि आपका MHRD minister कौन है अभी, रमेश पोखरियाल निशंक, याद रखिए रमेश पोखरियाल निशंक। देखिए इंजीनियरिंग में देखिए जो कि फोर्थ रैंक किया है आईआईटी गुवाहाटी ने, याद रखिए आईआईटी गुवाहाटी ने जो जो कि फोर्थ रैंक सेवेंथ रैंक किया है, याद रखिए सेवेंथ रैंकिंग, ओके। और आईआईटी गुवाहाटी का ओवरऑल में भी सेवेंथ था और यहाँ पे इंजीनियरिंग में भी सेवेंथ है, याद रखिएगा, तो वेरी मच इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। लॉ Institution रैंकिंग जो कि लॉ इंस्टीट्यूशन है उनके रैंकिंग है यहाँ पे फर्स्ट किया है देखिए National Law School of India, India University जो कि बेंगलुरु में, याद रखिएगा बेंगलुरु में है। और यहाँ पे देखिए नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी जो कि न्यू दिल्ली में है। उसके बाद देखिए NALSAR, NALSAR university of law Hyderabad जिसने थर्ड रैंक किया है। तो ये था आपका रैंकिंग के रिलेटेड वीडियो। आपको रि, रि, रिवीजन थोड़ा मतलब करा देता हूँ यहाँ पे। देखिए TEZPUR UNIVERSITY का रैंक कितना है, थर्टी नाइन, ओके, याद रखिए thirty nine, okay university ranking में। और ओवरऑल में कितना है, सिक्सटी सेवन, याद रखिए ओवरऑल में कितना है आपका TEZPUR UNIVERSITY का रैंकिंग जो कि है आपका सिक्सटी सेवन, याद रखिए sixty sorry seven sorry sixty five, okay overall में कितना है सिक्सटी फाइव है, याद रखिएगा। और जो कि ये था वीडियो, तो do subscribe my channel and hit the bell icon. I will make this type of informative videos for you.